हेलो दोस्तों, आपका मेरे चैनल न्यू Fashion Hut में स्वागत है। आज की इस video में मैं आपको लोअर की कटाई कैसे की जाती है उसके बारे में बहुत ही डिटेल से बताने जा रहा हूँ। पहले मैंने कपड़े को डबल फोल्ड कर कर बिछा लिया है। सबसे पहले हम ऊपरी भाग पे दो इंच का मार्क लगाएंगे, जो हमारा नाड़ा डालने के लिए या लास्टिक डालने के लिए होगा। उसके बाद फट्टी की सहायता से इसको मार्क को सीधा कर देना है। उसके बाद हम लोअर की लेंथ लेंगे, लंबाई कितनी है। जैसे मेरी लोअर की लंबाई साढ़े सैंतीस इंच है, हमने दो इंच का जो मार्क लगाया है वहाँ से इसका नापेंगे, साढ़े सैंतीस इंच पे मार्क लगा देना है। ऐसे ही मार्क इसके सामने और लगा देना है। दो इंच का जो मार्क लगाया था वहाँ से इसको नापना है और इसको फट्टी की सहायता से सीधा कर लेना है। उसके बाद हम बॉटम, जिसको मोरी भी बोलते हैं, पौंचा बोलते हैं, वो मार्क लगाएंगे। इसके लिए भी हम दो इंच का मार्क लगाएंगे। इस मार्क को भी हमने सीधा कर देना है। जितनी हमारी लेंथ है उससे हमें पाँच या छः इंच ज़्यादा कपड़ा चाहिए होता है। इसके बाद हम थाई, जो हमारा पट होता है, उसका मार्क लगाएंगे। उसके लिए हमने कन्नी को छोड़ देना है। कन्नी को छोड़ने के बाद मेरा पट है वो तेरह इंच है। तेरह इंच पे मार्क लगा देना है और एक मार्क दो इंच पे होगा जो हमारी चोली की गुलाई के लिए होगा। ऐसा ही एक और मार्क नीचे लगा देना है। जितना हमारा थाई है, पट है, पहले उतना मार्क लगाना है। उसके बाद दो इंच हमारा चोली की गलाई के लिए होगा। उसके बाद हमने चोली देखनी है। चोली मैं साढ़े तेरह इंच रख रहा हूँ। आप पजामे या लोअर की नाप के चोली भी रख सकते हो। जितनी आपकी चोली होगी उसे एक इंच बढ़ाकर कटाई करनी है। साढ़े तेरह इंच पे मार्क लगा दिया है। इसके बाद हमने इन मार्क को फट्टी की सहायता से सीधा कर लेना है। लोअर की सिलाई का लिंक भी मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप लोअर की सिलाई सीखना चाहते हैं तो उसे फॉलो कर सकते हो। उसके बाद मैं ऊपरी भाग से एक आधा या पौने इंच की काट दूंगा, जिसका पेट बाहर की तरफ उभरा होता है उसके लिए ये काट होती है। जेकर आपका पेट बाहर की तरफ नहीं उभरा तो ये काट आपके लिए नहीं है। जिसका पेट बाहर की तरफ उभरा होता है उसके लिए ये काट डालनी ज़रूरी होती है। उसके बाद हमने थाई नापना है। थाई जैसे हमारा तेरह इंच था उसका मैंने आधा कर लेना है।
आधा जी साढ़े छः इंच आएगा। ये हमारी मोरी की कटाई के लिए है। जितना हमारा थाई का आधा है साढ़े छः इंच, कन्नी को छोड़कर उसका मार्क लगा लेना है। उसके बाद हमने मोरी देखनी है, हमारी मोरी कितनी है। मोरी सात इंच है और वैसे ही हमने सात इंच का आधा कर लेना है, दो से डिवाइड कर देना है इसको। आधा ये साढ़े तीन इंच आया है, जो हमने मार्क लगाया था वहाँ से साढ़े तीन इंच को बिछाकर सात इंच पे एक मार्क लगा देना है और एक फ्रंट पे सामने से जहाँ से इंच टेप स्टार्ट होता है वहाँ से मार्क लगाना है। इन दोनों मार्क को ऊपर उठा लेना है। उसके बाद हमें एक गलाई वाली फट्टी की ज़रूरत पड़ेगी, जो आपको मार्केट के में बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। ये बीस या तीस रुपये में आ जाती है। जो हमने मार्क लगाया था स्टार्टिंग बाग, उस बाग पे रखकर और नीचे वाले मोरी के बाग पे इसको रख लेना है। ये बहुत ही सिंपल और बढ़िया trick है कि ये गलाई देने के लिए। वैसे ही हमने बैक साइड पे इसका ये गलाई का मार्क दे देना है। उसके बाद मैं ऊपरी भाग में थोड़ी सी गलाई दे रहा हूँ ताकि ये इसको तिरछा कर रहा हूँ। ये देखिए, यहाँ से हमने थोड़ी सी गलाई दे देनी है ताकि जो हमारा थाई का भाग है वो किसी तरफ का उभरा ना रह जाए। इसके बाद हमने ये दो इंच की जो काट दी थी उस पर गलाई दे देनी है। ये हमारे आगे के दो फ्रंट हिस्से की मार्किंग कंप्लीट हो गई है। इसके बाद हम इसकी कटाई करेंगे। मार्क के ऊपर ऊपर हमने इसकी कटाई कर देनी है। जेकर दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करना। किसी प्रकार की आपको डाउट है या कोई भी वीडियो या किसी भी प्रकार का आपको सिलाई या कटाई नहीं आती है वो वह आपको मुझे कमेंट कर कर बता सकते हो। मैं आपके लिए वैसी वीडियो लेकर ज़रूर हाजिर होऊंगा। जेकर आप इसकी सिलाई की वीडियो देखना चाहते हैं तो उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप उसे फॉलो कर सकते हो। हमने बैक हिस्से पे जो गलाई दी थी हमने उसकी कटाई नहीं करनी है इसकी, ये हम दूसरे भाग से साथ इसकी कटाई करेंगे। कपड़े को वैसे ही फोल्ड पड़ा रहने देना है और जो हमने आगे के दो फ्रंट हिस्से की कटाई की है उसको इसके ऊपर बिछा देना है। बिछाने के लिए हमने आगे के हिस्से पे तीन इंच या ढाई इंच छोड़कर इसको बिछाना है और बैक साइड पे ये बराबर होना चाहिए।
उसके बाद हमने फट्टी को उठाकर पहले वाले मार्क को सीधा कर लेना है। ये हमारा थाई का मार्क हो गया और हम इसके बीच एक नी का मार्क लगाएंगे, गोडे का मार्क जिसे बोलते हैं, और नीचे हमारा बॉटम पहुँचे या मोरी का मार्क होगा। उसके बाद हम इसका निशान लगाएंगे कितना कितना रखना है हमने। पहुँचे पर हमने डेढ़ इंच रखना है, गोडे पर नी पर हमने पौने दो इंच रखना है और थाई जो हमारा पट है वहाँ पर हमने सवा दो इंच रखना है। उसके बाद सीधी फट्टी से नीचे वाले मार्क को ऊपर उठा लेना है, फिर गलाई वाली फट्टी की सहायता से इसकी गलाई दे देनी है। पहले हम ऊपरले दो मार्क की गलाई देंगे, नी और थाई की। उसके बाद थाई से और नी से, सॉरी नी से हमने बॉटम का निशान लगा देना है, पहुँचे वाले मार्क के इसकी गलाई दे देनी है। उसके बाद हम चोली की गलाई देंगे। चोली की गलाई हमने दो इंच पे मार्क लगाना है। इसको सीधी फट्टी से मार्क को सीधा कर लेना है। और बैक साइड पे थोड़ा सा लूज देना लाजमी होता है। देखिए बैक साइड पे एक डेढ़ इंच तक हमने लूज देना होता है। जेकर आपको कपड़ा आपका कम पड़ जाए तो आप जहाँ पर आपने थाई का मार्क लगाया था, देखिए ये कपड़ा मेरा थोड़ा सा कम है, ये मैंने थाई का मार्क लगाया था, इसको आधा इंच तिरछा कर कर इसका मार्क लगा दूंगा। ऐसा करने से जो पीछे का कपड़ा है, जो चोली की होगी कटाई होगी, वो बढ़ जाएगी। उसके बाद मार्क के ऊपर इसकी कटाई कर देनी है। सिलाई का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप उसे ज़रूर फॉलो कीजिए। बहुत ही बढ़िया तरीके से उसमें एक एक पार्ट को अच्छे तरीके से प्रोड्यूस किया गया है। पजामे की और जो है लोअर की सिलाई एक जैसी होती है। अब हम बैक के दो पार्ट है उसकी एक साथ कटाई करेंगे। ये बहुत ही बढ़िया trick है इसकी। जैसे मैंने आपको मोरी का मार्क लगाया था, आप ऐसे ही मोरी का मार्क लगाएंगे तो आपका इस्त्री करते वक्त कपड़ा किसी प्रकार का खिसकेगा, इस्त्री करते वक्त किसी प्रकार का एक दूसरे पर खिसकेगा नहीं, जब कम और बड़ा नहीं होगा। कई बार देखते हैं कि दोनों पहुँचे बराबर नहीं होते, एक पहुँचा ऊपर उठने लग जाता है, ऐसा नहीं होगा। इसके बाद हम पॉकेट का मार्क लगाएंगे। सबसे पहले हमने तीन इंच का मार्क लगाना है, उसके बाद डेढ़ इंच। ये देखिए, ये हमारे मार्क जहाँ पर हमारा नेफा जो बोलते हैं लास्टिक के लिए या नाड़े के लिए फोल्ड होगा। डेढ़ इंच का मार्क तो बाद हमने साढ़े छः इंच या सात इंच पे आपका जितना आपका हाथ भारी है उसके अंदाजे से आपने पॉकेट का मार्क लगाना है। ऐसी मार्क हमने पीछे भाग से उठा लेने हैं। ये हमारी दोनों हिस्सों की आगे और बैक हिस्से की कटाई कंप्लीट हो गई है। इसके बाद हम पॉकेट की कटाई करेंगे।
पॉकेट हमारी जो है जोड़ वाली होगी, आपने एक हिस्से पे जोड़ डालना पड़ेगा। तो हमने कन्नी पे जो इसकी सिलाई लगा देनी है, इसलिए कन्नी को छोड़कर हमने सात इंच तक पॉकेट का मार्क लगाना है। जो बड़े आदमी की पॉकेट होती है वो सात इंच होती है, जेकर आप उससे छोटा बच्चे की पॉकेट है साढ़े छः या छः इंच तक काफ़ी है। सात इंच मार्क लगाने के बाद हमने जो इसकी लंबाई है, लेंथ है, वो चौदह इंच या साढ़े तेरह इंच काफ़ी है। इसके बाद इसकी मार्क के ऊपर कटाई कर देनी है, ये हमारी एक पॉकेट तैयार हो जाएगी। ऐसे दूसरी पॉकेट की हमने कटाई कर लेनी है। इसी पॉकेट को दूसरे कपड़े ऊपर फोल्ड बिछाकर इसकी कटाई कर देनी है। दोस्तों, जेकर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी प्लीज़ लाइक एंड शेयर जरूर करना और मुझे कमेंट कर कर ज़रूर बताना वीडियो कैसी लगी या आपको किस चीज़ की वीडियो चाहिए। और नीचे वाले एक हिस्से पे आपने डेढ़ इंच या एक इंच तक इसकी गलाई दे देनी है। Thank you for watching my video.